नमस्ते बेटा सभी को। देखिए, आज हम बात कर रहे हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका और यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम। ये दोनों जब मैंने आपको पढ़ाई थी तब मैंने एक फॉर्मूला वहाँ बताया था और मैंने कहा था इसको किस तरह से हम याद रख सकते हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊँगा। इस क्लिप में हम उसी पर डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए, मैंने यहाँ दो नंबर लिए हैं, एक है 500 और एक है 23। इस 23 से 500 को मुझे डिवाइड करना है, भाग लगाना है और भाग लगाने की प्रक्रिया आपने पूर्व कक्षा में बहुत अच्छी तरह से सीखी है। हम यहाँ पर अभी भाग लगाएँगे। सबसे पहले देखिए 500 और 23, ये जो आपके पास है, इस 500 और 23 में क्या पोजीशन दिख रही है आपको? 23 से हम डिवाइड कर रहे हैं और 500 को डिवाइड कर रहे हैं। अब जिससे हम डिवाइड करेंगे और जिसको हम डिवाइड करते हैं उसको क्या कहते हैं ये आपको पता है। हम बात कर रहे हैं पहले इस 500 की कि ये 500 क्या है। ये जो 500 है आपका, इस 500 को हम कहते हैं भाज्य, अर्थात इसमें भाग लगाया जा रहा है, इसको हम डिविडेंड बोल रहे हैं और इसको हम डिनोट करेंगे ए से। ठीक उसी तरह से हम बात कर रहे हैं 23 की। अब ये 23 क्या है? तो 23 है हमारे पास, इसको हम बोलते हैं भाजक, डिविजर, और इसको हम डिनोट करने वाले हैं बी से। ये हो गया आपका भाज्य और ये हो गया आपका भाजक, ये आप पूर्व से भी जानते हैं। अब हम थोड़ा इस डिवीजन की प्रक्रिया को फॉलो कर लें। 23 से 500 में डिवाइड करना है तो हम 50 में डिवाइड करेंगे पहले। 23 को हम यहाँ 2 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा 46। अब ये 50 जो है, इस 50 में से 46 गया तो कितना बचा आपके पास? 4 बचेगा, और ये 0 हम यहाँ उतार लेंगे तो यहाँ आ जाएगा आपका 40। अब ये 23 से इस 40 को और डिवाइड करिए तो ये 1 टाइम्स डिवाइड होगा, ये हुआ 1, यहाँ आया 23, और जब हम 40 में से 23 को माइनस करेंगे तो बचता है आपका 17। अब फिर 23 से 17 को अगर हम डिवाइड करने जाएँगे तो ये 17 जो है ये 23 से छोटा होने के कारण डिवाइड नहीं होगा, हमें यहाँ पॉइंट लगाकर इसको डिवाइड करना पड़ेगा, लेकिन हम पॉइंट में डिवाइड करना नहीं चाह रहे हैं। इट मीन्स अब 17 अगर यहाँ है तो अब इस डिवीजन को हम आगे नहीं ले जा सकते हैं। जब हम इस डिवीजन को आगे नहीं ले जा सकते हैं तो ये जो 17 यानी कि 17 हमारे पास बचा हुआ है, इसको आप क्या बोलते हो?
क्या बोलेंगे इसको? शेषफल बोलेंगे। गुड। ये जो 17 है ये है आपका शेषफल, तो ये हो गया शेषफल और इसको हम बोलते हैं रिमाइंडर। इसको हम प्रदर्शित करने वाले हैं आर से। ठीक है, ये शेषफल हो गया, ये भाजक हो गया, ये भाज्य हो गया। अब हम बात करते हैं इस 21 की। ये 21 क्या है? ये 21 इस 23 से 500 को डिवाइड किया तो उसका रिजल्ट है, उसका आउटपुट है। रिजल्ट को हम क्या बोलते हैं? भागफल बोलते हैं, कोटेंट बोलेंगे, और इसको रिप्रेजेंट किया जाएगा क्यू के द्वारा। ये हमने इसको क्यू से रिप्रेजेंट कर दिया। अब यहां देखिए, ये पूरा प्रोसेस आपने पूर्व में पढ़ा है। भाजक को आप जानते हो, भाज्य को आप जानते हो, भागफल को आप जानते हो, शेषफल को आप जानते हो। अब इन तीनों में एक रिलेशन है, वो भी आप जानते हो। क्या रिलेशन है? तो वो रिलेशन है हमारा भाज्य इक्वल होता है भाजक मल्टीप्लाइड बाय भागफल और प्लस होता है शेषफल। ये फॉर्मूला भी इन सबसे रिलेटेड है, अर्थात ये चारों चीजें जो हैं इस फॉर्मूले के हिसाब से इक्वल होगी। भाज्य निकालना है तो भाजक में भागफल का गुणा करें और शेषफल जोड़ दें तो आपका भाज्य आ जाएगा। अब यहां पर ये जो भाज्य है जिसको हमने डिविडेंड कहा है, वो डिविडेंड कितना है आपका? यहां पर ए है, तो हम यहां पर कितना लिख देंगे? ए लिख देंगे। भाजक कितना है आपका? डिविजर, डिविजर आपका यहां बी है, तो हम यहां कितना लिख देंगे? बी लिख देंगे। भागफल यानी कि कोटेंट कितना है आपका? क्यू है, तो हम यहां पर कितना लिख देंगे? इनटू में, यहां हमने इनटू लगाया और अब हम यहां पर लिख देंगे क्यू और प्लस रिमाइंडर यानी कि शेषफल कितना है? आर है, तो ये हो गया आपका आर। तो एक फॉर्मूला देखिए जनरेट हो गया, A is equal to B Q plus R हो गया। यही A is equal to B Q plus R वाला फॉर्मूला मैंने आपको यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका या यूक्लिड विभाजन अल्गोरिथम में बताया था और मैंने कहा था कि हम ये देखेंगे कि ये फॉर्मूला कहां से आता है। तो ये फॉर्मूला है आपका A is equal to B into Q plus R और यही है आपका किसका फॉर्मूला? यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का, यूक्लिड डिवीजन अल्गोरिथम या EUCLID DIVISION LEMMA का। ठीक है, ये आपको अच्छी तरह से याद रखना है। इस क्लिप में मैं आपको यही दिखाना चाह रहा था कि ये बेसिकली फॉर्मूला कहां से आता है, आपको कैसे याद रखना है, आप ऐसे याद रख सकते हैं। इसमें उस कंडीशन को भी आप याद रख दीजिए, मैं दोहरा देता हूं क्योंकि उस कंडीशन के बिना हम आगे चल नहीं पाएंगे। क्या कंडीशन थी आपकी? वो कंडीशन थी आपकी बी ग्रेटर होगा किससे? आर से, और आर ग्रेटर होगा और इक्वल होगा किससे? जीरो से। ये कंडीशन आपको याद रखनी पड़ेगी, इस कंडीशन के अंतर्गत ही ये फॉर्मूला भी फॉलो करेगा।
ठीक है? तो इस तरह से आप इसको याद रखिए कि ये जो यूक्लिड डिवीज़न लीमा या यूक्लिड डिवीज़न अल्गोरिथम का फॉर्मूला कैसे बना और ये कहाँ से आया, ये दोनों चीजें जब आप याद रखेंगे तो अब हम नेक्स्ट क्लास में जब इस एक्सरसाइज के सम्स को सॉल्व करेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका की सहायता से या यूक्लिड विभाजन अल्गोरिथम की सहायता से, तब हम इन दोनों की बात करेंगे।